नमस्कार मैं हुविकास कुमार आप देखे रहे हमारा यूट्यूब चैनल जीनियस भी हाट आज हम जारकंड के नामी गाउं जिसे पूरे जारकंड में जानते हैं जो की चत्राजिला में पढ़ता है बिलगड़ा यहाँ पे बहुत ही सुफ सांस्कृतिक दुर्गापुजा मनाया जाता है और यह ऐसा गाउं है जो पूरे जिला में लगभाग हर साल कोई साल ही ऐसा हो जिसमें दुतिया तिरतिया स्थान पाता हो नहीं तो एवरी एर इसका फस्टर स्थान मिलना निश्चित है तो आज मैं इस महत्पूर्ण इस सेस्ता पूर्ण विलेज के बारे म मैं आपको बताऊंगा यहां पर पूजा भी होते हैं यहां पर महराज श्री चेतन महराज जी है जो यहां पर पूजा इस वर्स कराएं 2018 में उनसे भी मैं थोड़ा सा आपको वाकिप कराता हूं तो चलिए मैं उनके पास चलता हूं आप देख रहे हैं आप तमाम भक्तों को मेरा नमस्कार यह अस्थल मुक्षदाइनी फल्गु की उद्गम अस्थली बिलगड़ा के नाम से जाना जाता है काफी प्राचिन यहां प्राकिर्तिक बनावट भी काफी अद्भूत और संसकारिक यहां विगत एक दसक से द्रुगा पूजा का आयूजन चल रहा है एक दसक से यहां भव्य रूप से द्रुगा पूजा मनाया जाता है इस बार द्रुगा पूजा यहां विशेश तोर पर काफी भव्यता के साथ मनाया जाता है और दश्मी को यहां हवन पुर्णा होती होती है उसके बाद कुमारी पूजन होता है संध्या में मेला का आयूजन होता है तद पहिचात परतिमाओं का भी सर्जन होता है बिलगड़ा काफी प्राचिन अस्थल रहा है यह मुक्छ दाइनी फल्गु का उद्गम अस्थली है यह फल्गु नदी जिसे कहते हैं कि गया में तरपन करते हैं तो मुक्छ की प्राप्ति होती है उस महान और प्राचिन नदी का उद्गम अस्थल यहीं से है यहीं से यह न अभी आपने सुना स्री चेतन महराजी से जो कि यहां पर पुजा करवा रहे हैं तो आपको और यहां के बारे में मैं बताऊंगा हमारे साथ बने रहे इस पंडाल के बारे में देख लिए आप पुरा 360 डिग्री में आपको मैं घुमा के दिखाऊंगा क्या है यहां का नजारा यहां से आप देख रहे हैं बाहर का चौक का थोड़ा से द्रिश से दिख रहा है और बिल्कुल बहुत ही खुबसूरा था और बहुत ही मैं भी दीन में सुटिंग कर रहा हूं रात को लाइट इफेक्ट जब पड़ता है तो और खास इसकी सुन्दर बनती है तो मैं आपको 360 डिगरी में लगभग पूरे चारो और का सीन दिखा चुका हूं तो चलिए आगे बने रहे हमारे साथ और भी चीज मैं आपको दिखाऊंगा अब मैं इस पंडाल से बाहर निकल रहा हूं और आपको यहां से मैं बाहर करने जारा दिखाता हूं यह हमारे पंडाल का बाहर जाने का रास्ता है चलिए तो मैं बाहर जाता हूं और आपको दिखाता हूं आप देख सकते हैं बाहर भी बहुत अच्छी काफी लाइटिंग की बेश्ता है पूरे रात भर यहां पर लाइटिंग के बेश्ता रहता है यहां पर कोई प्रॉब्लम हैं कि बहुत अच्छा दुर्गापुजा मनाया जाता है अभी दीन का सीन है इसलिए रात रात को जब हम वीडियो नहीं बना रहें दीन को बना रहे हैं तो लाइटिंग बहुत सारा है लेकिन आपको आप मैं दिखा रहा हूं हमारे बिलगड़ा गाउं के परसिद्ध दुर बुर्गापुजा स्वागत समीती भी लिखा हुआ है यहां पर और अभी मैं अंदर का सीन जो बाहर से दिखा रहता है और इस वर्ष हमारे जो द्वानिस अंचालक वाइस एसिस्टेंट्स रहे हैं हमारे साहा डीजे मैं जरह डीजे के और भी लेके जाता हूं साहा डॉल अब यहां बिल्कुल पढ़ सकते हैं चार डीजे लगावा है यह हमारे गाउं में बहुत ही अच्छा सर्विस देते हैं और बहुत ही लाबदायाक सीद होता है हमारे लिए तो मैं इससे चार और घुमा के आपको दिखाता हूं यह है बिलगड़ा से बगरा की और जाने व है तो मैं उनके पास भी आपको लेकर जाओंगा यह पेड़ पंडाल कहीं बगल में है जिसे हमारे गाउं कहीं एक वेक्ति नहीं लगाया है और बहुत ही सज्जन और धर्म सिल वेक्ति हैं और अभी यह पेड़ फल देता है गर्मियों के दिन में और बहुत ही अच्छा है देख रहे हैं जलसा की और आपको मैं दिखाता हूँ आगे यह इसके बगल में एक दुकान है जो किराने वगेरा है छोटे-छोटे समान के लिए बहुत ही परसीद है जो बेर पान दुकान में डोट बलगड़ा चौक पर है और आप देख सकते हैं हमारे बलगड़ा को आगे लेगने में इसकी विकास को डबलप्मेंट के लिए हमारे जितने भी यहाँ पर लोग है उनके खाने पीने वगेरा छोटे-छोटे समान के लिए बहुत ही अच्छ पर चौक को मैं और आगे दिखाओंगा यह आप देख रहे हैं हमारे बिलगड़ा से जाने वाली बस्ती की और मुख्य पथजिसपे लगा हुआ है ऐसा यह आपको पूरा मैं स्सीन दिखाता हूं कि यह झी सकते हैं आप यह हमारे बिलगड़ा चौक से बस्ती की और जाने वाले मुख्य पत है और पिछले ही वर्स यहां पर पिछले ही वर्स ना कहके बलकि छे मेहना पहले ही हमारे यहां पर बहुत बड़ा यह का सुभारम हुआ और इस समाप्त भी किया गया विसाफलता पुरवक तो यह लाइट का प्रॉब्लम इस करन नंदेला दिख रहा है तो आप यहां पर देख सकते हमारे बॉलीवाल भी ऐसा गाम है जहां से वालीवाल हर साल एवरी एर पर थेक वर्स यहां पर भॉलीवाल पर तयोगीदा का उयजन किया जाता है जिससे हमारे गाउन के लोग ही और मैं आपके दिखाता हूँ दुसरे साइट से सीन यहां चॉंक का बलगेड़ा चॉंक का यह मुख्य सीन है अब मैं आपके लेके जा रहा हूँ यहां पर एक चौमिन दुकान है और एक अंशू हेर कटिंग सेलून है जो की बहुत ही फेमस है यहां के सभी ग्राम वासी इन्हें पसंद करते हैं इस सेलून को और बहुत ही अच्छा है तो आप देख सकते हैं आप इनका जो संचालक है इनका जो में ओनर है विकास सर जी अभी आप कारी रत पे हैं अपना काम में लगए हुए है और यह हमारे ग्राम की कुछ स्थित है और इसके जैस्ट बगल में एक आपको चौमिन का दुकार मिलेगा जहां पर आपके फास्ट फूर्ड वेगरा जंक फूर्ड वेगरा जितनी समान है यहां पर आपको उपलफ्द हो जाएंगे अभी यह सुबह का टाम में स्लिप बंद है लेकिन आपको मैं यहां चौमिन दुकान के बाद आपको मैं लेक आया हूँ साइकल दुकान जहां पर सभी परकार के साइकल और मोट साइकल का भी काम किया जाता है इनके संचालक एंड में जो आउनर है और अभी सर है तो आप यह देख सकते हैं छोटे से दुकान में इन्होंने बहुत सारे पूरा विडियो जरूर देखें एक दुकान के बाद आपको मैं यहीं पेस्थित सव रूक की दुरी पे एक और नई दुकान सीवानी और टायरर सेंसी का दुकान चलता है और बैनर लगावा आप देख सकते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर सभी परकार की गा हो गया है गए हम ल॔ख आपने परेऊंसोन रि rise को सब्सक्राइण सब्सक्राइण वह घ्र्रहागे धरीर्व है तो फटू की श्यक् niños एक ediyorumela fal मचिनिक कि उफारणा उटाएण धूकर थाई कि और यहां का सब्सक्राइण जीतो सरजी है जो कि हमारे बिलगड़ा गाउं को आगे बढ़ाने में बहुत ही महतुपूर नसाबित हुए है और यह बहुत ही पुराना और बहुत ही अच्छा दुकान है बहुत दिनों से चल रहा है यह हमारे गाउं को बुरा डेवलपमेंट के और लेग रहे हैं तो बाद मैं आपको लेकाया हूँ एक और से लून जो कि बलगड़ा में इस्तित चौक पे यहां पर भी लोग ग्रामवासी और दूर दूर से भी आते हैं बाल कटाने के लिए बहुत ही अच्छे और बहुत ही कारियनिस्ट और बलगड़ा को आगे लेगने में इनका भी इसके बैद मैं आपके लेकाया हूँ यहां पर समोसा जलेबी वेगरे का दुकान है और यह बहुत ही पुराना और बहुत ही अच्छा दुकान है यहां पर आपको सभी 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 गरम गरम चीजे बस तुमें खाने को मिल जागी तो मैं आपको अंदर लेके जाता हूँ और कि देख सकते हैं कि आप इनका दुकान बहुत ही बहुत ही अछा है और यह मिठाई आज के त्यारी में लगए हुए हैं здесь यहांपर इनका मुख्या सहय कंदेश कसे निभाते हैं राजेный सर जीए और यह पूरा देख सकते हैं इंदक Radio नजरा रहा है बहुत ही अच्छा और बहुत ही मस्त है चलिए मैं आपका और लेके जाता हूं तो हमारे साथ बने रही है पूरा वीडियो जरूर देखें इसके बाद मैं आपको लेका हूँ यहां पर बिलगड़ा के मुख्य चौक पर स्थेत है हमारे काली साथ का स्थेत अभी और यहां पर बहुत ही अच्छा और बहुत ही स्वादेश्ट साब सुत्रा साब समान मिलता है यहां पर दूद्वेगरा भी लोगों के जरुत करनुसार रखा जाता और मिल जाता है चलिए मैं आगे आपको और लेके जाता हूं